सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को आसान जिन्दगी और इस बेल आइकन को प्रेस करें इसी तरह के और वीडियो सब्सक्राप्ट करने के लिए नमस्कार मैं सारदा पांडे आसान जिन्दगी किसी पिसोट में आपको स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताऊंगी मूल नच्चतर के बारे में कई हमारे इवजल मूल नच्चतर के बारे में वीडियो मागे हैं कि उनका बच्चा मूल नच्चतर में जन्म लिया है तो क्या करना चाहिए तो मूल नच्चतर बच्चा जब पैदा होता है तो गाओं में या सहरों में भी कहीं भी तो कुल उप्रोहीत को हम बताते हैं कि हमारा बच्चा इसी समय जन्म लिया तो उप्रोहीत उसमें बता देते हैं कि आपका बच्चा कैसे नच्चतर में जन्म लिया है तो उस समय ही बता देते हैं कि अगर मूर नच्छत रहे तो आप उनका सांती करवा ले जो भी कुछ अच्छा बुरा रहता है सब बता देते हैं और अनिवार भी है जब भी आप बच्चा जनम ले तो आप पंडित जी को जरूर बताएं लिख कर जरूर रखें कि कितने समय रात में कि दिन में कहां पर अस्थाने सब पूरा लिख के रखें पंडित जी तुरंत न मिल पाएं तो कुछ दिन के बाद संपर करें और अपने बच्चे के बारे में पूरी जानकारी रखें वैसे सभी आज कल थोड़ा बहुत जोतिस जानते हैं तो जैसे कि बच्चा जब जनम लेता है तो हम पंचाग अगर अभी देख लेते हैं तो मूल जो नच्छत्र है तो सिर्फ हम जब अगर मूल लिखा रहता है तो उसी को समझते हैं कि हाँ ये मूल नच्छत्र है तारीक के दोरा जानते हैं कि 20 या 22 या 24 यानि कि जिस तारीक को मूल है उसी को हम मानते हैं कि हमारा ब 22 तारीक को मूल लगा हुआ है आप देखें और वो 22 तारीक को रातरी को खतम हो जाता है उस अधी में अगर बच्चा जनम लेता है जब मूल खतम हो जाता है तो वो नहीं माना जाता तो आप बारीकी से देखें इसकी जानकारी रखें और मूल नच्छत्र यानि जो कुछ मू मूल वही नहीं होता है, मूल संगत छ ऐसे नच्छत्र हैं, जिन नच्छत्रों में बच्चा जनम ले तो मूल नच्छत्र माना जाता है। नच्छत्रों को वताई हूं कि इन 6 नच्छत्रों में बच्चा जनम लेता है तो मूल नच्छत्र में बच्चा आपका जनम लिया है आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए आप पंचांग देखना जाने और हर नच्छत्र के जिस नच्छत्र में आपका बच्चा जनम लि जिसमें जेश्ठा एक ऐसा नच्छत्र है कि इसमें चारो चरण ही अशुव होते हैं, चारो चरण में यानि की सुवता नहीं होती है, बाकी नच्छत्र जैसे की रेवती नच्छत्र है, तो ये नच्छत्र बहुत ज्यादा कश्टकारी नहीं है, बाकी आपको मैं बताऊंग कि कौन-कौन से नच्छत्र ज्यादा भारी पड़ते हैं और कौन-कौन से कम यानि कि चार ऐसे नच्छत्र हैं जो कि भारी होते हैं दो ऐसे नच्छत्र हैं छमें कि जो कि इन में बच्चा जनम लेने वाला कम ही कष्टकारी होता है तो जैसे कि आप जान लेजे कि मूल नच् लोग बहुत मानते थे कि आठ साल तक बच्चे का मून नहीं देखना चाहिए, छे महने तक नहीं देखना चाहिए, तो आज इस सब बाते नहीं चल पाएंगी, तो 27 दिन ही न देखें मून, और 27 दिन विद्धिवत, पूजन कराके, और मूल सांती कराके, तभी बच्चे का म देखें, ऐसा मतलब माननता है, तो मैं आपको बता रही हूँ कि कौन कौन से छ नच्चतरों में बालक जन्म लेता है, तो मूरहा बालक, यानि कि मूर से ग्रसित और पीडित बालक कहलाता है, तो मैं आपको बताओंगी कि चार ऐसे नच्चतर जो की भारी हैं, दो ऐसे अगर जैसे कि मैं आपको बताऊंगी आगे कि चरन होते हैं तो आप जैसे अपने बच्चे का कुंडली बनवाए हैं या आप अपने कुंडली बनवाए हैं तो आप जब वो पहला पन्ना होता है आप उसमें देखेंगे तो नच्छत्र और बच्चे का रासी का नाम किस अच लिखा रहता है नच्छत्र क्या है और नच्छत्र चरण लिखा हुआ रहता है यानि अंक में एक दो तीन चार्ण तो आप यह देख लें कि आपका बच्चा किस चरण में पैदा हुआ है यानि कि कितने भारी या कितने हलके योग में पैदा हुआ है अगर भारी योग है तो उसका थोड़ा सावधानी पुरुवक सांती कराया जाता है, जैसे कि रेवती अशोनी नच्छत्र में जन्म लेने वाला बच्चा, सांती तो कराना ही चाहिए, सब नच्छत्र का, जैसे कि माली जी जो अशोनी और रेती जी बता रही हूं, आपको इनके चरन भी देख लीज नच्छत्र के बारे में और आप बिल्कुल भैभीत नहों, ये सब चलता रहता है, मूल नच्छत्र, त्रिखल दोस, और काल सर्फ दोस, और तमाम जोतने दोस हैं, पितर दोस, ग्रहान दोस, यानि कि सूर्य चंद्रमायक साथ रहें, तो माल लीजिए, आपके कुंडली मे तो आप माल लेजिए, कि आपका बच्चा ग्रहान के समय जन्म लिया है, तो उसकी भी सांती कराना, तो ये जब अगर दुर्योग है, तो इनकी सांती भी है, पूजा भी है, दान भी है, ये सब करके इनको पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है, तो मैं आपको जो नच्छत् इनके चरण के वारे में क्रम से बता रहे हूं, जैसे माल लेजिए, आपका बच्चा अश्वनी नच्छत्र में पैदा हुआ, तो मूल नच्छत्र माना जाएगा, जैसकी सामान इसा नच्छत्र है, तो इनमी जैसे पैदा हुआ, तो आप चरण देखें, कि किस चरण में पैदा हुआ, एक, दो, तीन, चार, यानि कि नच्छत्र के आगी लिखा रहता है, तो माल लेजिए, आपका बच्चा पहले चरण में पैदा हुआ, अश्वनी के, तो ये पिता के लिए कश्ट कारी होता है, दूसरा चरण है अगर तो ये शुख और अश्वर बच्चे को प्राप्त होता है जीवन में, अगर तीसरा चरण है अश्वनी का, तो बच्चे को पद प्राप्ती होती है, यानि किसी राजनेता या कोई भी नेता आगे चलके आपका बच्चा बनता है, अगर अश्वनी नच्छत्र के तीसरे चरण में जन मिलेता है, तो चौथा चरण तो बच्चे को जीवन में राज शम्मान जरूर मिलता है यानि राज के तरब से सम्मानित पूरसकार भी मिलता है ऐसा नहीं है कि मूल नच्छतर हर तरह से खराब ही होते हैं तो आप अपने बच्चे का चरण देखिए नच्छतर का कि क्या क्या चरण है और इन सब के बाद अपने कर्म पर पूरी तरह से जीवन आधारित रहता है यानि कि कभी कोई पंडिजी पता देते हैं कि तुम्हारा कुंडली में बहुत अच्छा योग है राज योग है ये सब है तो मा बाप और बच्चे फूले नहीं समाते फिर बोलते हैं योग है ही तो वो तो मिलेगा आप अपने कर्म को अच्छा बनाए रखिए सुदिण बनाए रखिए और अपने कर्म जो कार्य है वो लगातार करते रहिए आपके मार्ग में कभी भी रुकावट नहीं आएगा और आपको वो सब मिलेगा जो पंडिजी बताते हैं या जो आपकी कुंडली में रहता है कुछ अच्छा बताने के बात कर्म खराब होने पर सब उल्टा हो जाता है कुछ भी नहीं मिलता उसी प्रकार से मैं आपको असलेशा नच्छत्र में जन्म लेने वाले बालक का चरण बता रही हूं कि असलेशा नच्छत्र में अगर बालक जन्म लेता है तो वो पिता के ल बारू चरण के शुभ और अशुभ प्रभाव में आपको बताई हूं। इस नचत्र में जन्म लेने वाला बालक काफी अपने परिवार के लिए अखुत के लिए भी कश्टकारी होता है। इसरे नचत्र में जन्म लेने वाला बालक अपनी माता के लिए कश्टकारी होता है। चोथे नचत्र में जन्म लेने वाला बालक यानि कि जेश्ठा नचत्र के चोथे चरण में जन्म लेने वाला बालक खुद के लिए कश्टकारी होता है। कि खुद ऐसा कुछ करता है जो कि खुद ही कश्ट पाता है। एक ऐसा नचत्र है कि उसके चारो चरण अशुब होते हैं। मूल नचत्र में पहले चरण में अगर आपका बालक जन्म लिया है तो वो शुब माना जाता है। दूसरे चरण में जन्म लेने वालक धन का नाज करता है। तीसरे चरण में जन्म लेने वालक माता के लिए कश्टकारी होता है। और चौथे चरण में जन्म लेने वालक पिता के लिए कश्टकारी होता है। जाशा कि आप देखते होंगे कभी-कभी बच्चे माता से ज़्यादा क्लोज रहते हैं, माता से ज़्यादा पढ़ती है और पिता से सतुरता रहती है, तो इन्हीं कई कारणों से ऐशा होता है, ऐसे योग होते हैं, जो कि उस जातक से वो कर्म करवाते हैं, जो कि ग्रह द्व लिया है तो उसको सम्मानित पद की प्राप्ति होती है यानि कि जो की सम्मान भी मिले अच्छा पद भी रहे कोई भी नेता हो कोई भी कुछ अच्छा पद हो राज के तरब से वो आपके पुत्र को या पुत्री को मिलता है तीसरे चरण में बालक जब जन्म लेता है तो धन स शुखी और शंब्रिध रहता है चौथे चरण में जन्म लेने वाला बालक कश्ट पाता है और दुखी रहता है ये है रेवती नच्छत्र के चारो चरणों के बारे में तो आप मूल नच्छत्र की जो विधिवत पूजा है सांती है दान है जरूर कराएं अगर आपका बच् जो खुन के संबंधित हैं उनको भी पीड़ा पहुंचती है यानि कि संबंध जो खुन के रक्त संबंधि हैं सबको पीड़ा पहुंचती है तो जैसे कि मैं आपको बताई जानकार यो बार बार बता रहे हूं कि आपका बच्चा इन छो नच्छत्रों में जो मैं छो नच् भर हुई छोटी सी मूर्ति बनवाएं जैसा कि मैं सभी पूजा में बताती हूं कलस अस्थापना बिना कलस के कोई भी पूजा शुब और शफल नहीं माने जाती यह जो मैं आपको पूजा बता रही हूं लगूजा मैं सिर्फ बता रही हूं आपके पंडिक जी पूजा मूर्ति को बन्याष्ट दल कमल गरह बनाके और पान पर गौरी गनेश को भी आवाहन करेंगे गौरी गनेश से ही सारी शुबता बनी रहती है उनसे भी आसिरवाद लेंगे विधिवत पूजा करके पंडिक जी जो जो समान आपको बताएं मूल सांती के लिए च्छाया दा पूजा करके और जो मूर्ति का बताती हुए पूजा उन्ही उप्रोहित को दान कर दिया जाता है अगर आप संब्रिद्ध हैं संपन हैं तो छोटी सी भर हुई मूर्ति सोने का बनवा लें और नहीं तो सुनार के हाँ पामे की भी मूर्ति बनवा सकते हैं जिस नच्छत्र के श्वामी का मूर्ति बनवा के बिधिवत मूल सांती करवाएं और उन्हीं उप्रोहित जी को दान देकर उनका चरहिसपर्स करें ब्राहमर भोजन कराएं और जितना आप से बन सके ब्राहमरों को गरीबों को दान देकर अपने संतान के लिए आसिरवात की प्राप्ति करे आशिरवाद पाएं, मैं आपको बताई हूँ, मोल न छत्रे के बारे में विधिवत, आप अपने कुल उप्रोही से संपर्क करें, और बिल्कुल भी चिंता न करें, हमारे साथ बने रहें, आपको हमारे वीडियो से अगर कुछ लाब होता है, जानकारी प्राप्त होती है, त इतने हैं आसान जिन्दगी तब तक के लिए, नमस्कार